गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों। बच्चों, आज हम लोग Writing Section की कड़ी में जो हमारा फोर मार्क्स का क्वेश्चन है नोटिस राइटिंग, और जो कि बहुत इजी है, इसका फॉर्मेट और इसको जो लिखने का ढंग है हर कोई बहुत कुछ सेकंड्स में ही कर सकता है। तो देखें कैसे करते हैं। नोटिस है क्या, क्यों लिखा जाता है, कैसे लिखा जाता है, क्या-क्या चीज़ें रिक्वायर रिक्वायरमेंट जो होती है उसके बारे में हम सब यहाँ डिस्कस करेंगे। तो देखें, notice is a written or printed announcement. It is written in order to inform a large number of people about something that has happened or is going to happen. बच्चों, नोटिस एक रिटन या प्रिंटेड अनाउंसमेंट होता है जो कि बहुत सारे लोगों को इन्फॉर्मेशन देने के लिए यूज़ किया जाता है। उस बात की इन्फॉर्मेशन जो या तो घटित हो चुकी है या फिर घटित होने वाली है, ठीक है, जो होने वाली है उसके बारे में। और ये कौन-कौन सी होती हैं ये हम आगे देखेंगे। A notice is widely used by individuals and organization to inform. एक नोटिस जो यूज़ किया जाता है, कौन यूज़ करता है उसे? इंडिविजुअल्स यूज़ करते हैं और ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा यूज़ किया जाता है इसे इन्फॉर्मेशन देने के लिए। देखो बच्चों, एक ऑफिस है, ऑफिस में हंड्रेड पीपल लोग काम करते हैं, तो एक जो भी पियोन होगा वो सौ लोगों तक एक रजिस्टर लेकर जाएगा एक पूरी इन्फॉर्मेशन देने के लिए। तो ऐसा ना करके हर ऑफिस के बाहर जो है एक जो है नोटिस बोर्ड लगा दिया जाता है और वहाँ पे कोई भी सूचना है वो जो पुटअप कर दी जाती है ताकि सबको सूचना, हर पर्सन तक सूचना मिल सके। जैसे एक स्कूल है, स्कूल में आठ सौ बच्चे पढ़ते हैं, तो आठ सौ तक जो सूचना पहुंचानी है उन्हें अनाउंसमेंट भी किया जाता है, बट वो सूचना पहुंच, लिख भी दी जाती है ताकि आने जाने वाले हर बच्चा, हर जो स्कूल मेंबर है, स्टाफ है, वो उसे पढ़ ले। और ये सूचनाएँ होती किसके बारे में है? कंपटीशंस, जैसे कि मान लीजिए कोई डिबेट कंपटीशन रखा गया है, सेरेमनीज जैसे मान लीजिए कोई गांधी जयंती रखी गई है या कोई फेयरवेल रखा गया है, फंक्शन जैसे कोई एनुअल फंक्शन है, इंडिपेंडेंस डे है, रिपब्लिक डे है, उसके बारे में, मिशैप्स के बारे में जैसे कोई दुर्घटना, दुर्घटना का मतलब जैसे कि आपका कुछ खो गया है, आपको कुछ मिल गया है, उसके बारे में अगर आप लिख सकते हैं। इनोग्रेशंस, अगर कोई मुहूर्त है किसी चीज़ का, कोई चीज़ आप शुरू करने वाले हैं, उसके बारे में लिख सकते हैं। और बर्थ्स और डेथ्स, किसी का बर्थडे है या किसी की डेथ होगी तो अपने को सूचना देनी है कि हमें यहाँ पे कंडोलेंस के लिए जाना है या फिर बर्थ सेलिब्रेट करने के लिए जाना है। स्टाफ मेंबर जाते हैं ना, जैसे इकट्ठे होकर एक ऑर्गेनाइजेशन कुछ सेलिब्रेट करता है, तो उसकी सूचना भी हम नोटिस के थ्रू दे सकते हैं। In school and offices these notices are put up on notice board. As I have told you already कि स्कूल या ऑफिसेज, ये जो नोटिस है वो इंस्टीट्यूशन, स्कूल्स, ऑफिसेज, ऑर्गेनाइजेशन में ही यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे नोटिस बोर्ड होता है, वहाँ पे नोटिस बोर्ड पे इंफॉर्मेशन जो है पुटअप कर दी जाती है। वो इन्फॉर्मेशन होती है मीटिंग्स के बारे में, इवेंट्स के बारे में, orders, circulars, tours and कंपटीशंस के बारे में। तो ये मैं पहले भी बता चुकी हूँ। तो ऑफिसेज और स्कूल्स का यहाँ पर्टिकुलरली दिया गया है। बच्चों, अब हम बात करेंगे नोटिस के फॉर्मेट की। तो उससे पहले मैं आपको एक बात बता दूं बच्चों, जब भी हम नोटिस लिखेंगे तो जो भी क्वेश्चन में हमें मान लो कंपटीशन के बारे में लिखना है, किसी फंक्शन के बारे में लिखना है, या कोई जो टूर है, कहीं स्कूल टूर जा रहा है तो उसके बारे में लिखना है, तो हमें वो सारी की सारी जो रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन है वो देनी पड़ेगी। जैसे टूर जा रहा है तो सबसे पहले तो आपको डेट देनी पड़ेगी, वो टूर जा कहाँ, कब जा रहा है, कब से कब तक का है, ठीक है, कितने दिन का है, ओके, कब से कब तक का है, फिर वो कहाँ जा रहा है, वेयर, है ना, शिमला जा रहा है, मनाली जा रहा है, कहाँ जा रहा है, क्या क्या रिक्वायरमेंट होगी। तो हम लिखेंगे ना कि आप you have to your proper woollen clothes, आपको प्रॉपर वुलन क्लॉथ्स लेने हैं, तो ये सूचना आपको वहाँ पे लिखनी पड़ेगी। इस तरह से ब्लड डोनेशन कैंप है तो उसकी भी डेट कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया जा रहा है और कब, टाइम क्या रहेगा, टेन टू फाइव, तो आप जिसको भी आना हो वो अपना नाम लिखवा देवें। तो ठीक है, अभी इसको पहले हम फॉर्मेट देखते हैं और फिर एक क्वेश्चन भी करेंगे। देखिए बच्चों, फॉर्मेट एक तरह का ढांचा होता है। जैसे घर बनाने से पहले हम एक आर्किटेक्ट घर का नक्शा तैयार करता है ना कि यहाँ बेडरूम होगा, यहाँ जो है आ, किचन होगी, ये लॉबी होगी, पोर्च, जो भी एक्स वाई जेड। तो इस तरह से ये हम लोग भी यही तैयार कर रहे हैं। तो सबसे पहले नेम ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन, हम बड़े अक्षरों में कैपिटल लेटर्स में नेम ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन लिखेंगे, जो भी हमें क्वेश्चन में दिया गया होगा, ठीक है। Then at left side date लिखेंगे, जो भी आपको डेट लिखनी है, जैसे मान लीजिए twenty Feb two thousand twenty one, okay. Then you have to write in capital letter, capital letter में ही लिखना है नोटिस, ठीक है, आप बड़े अक्षरों में ही नोटिस लिखेंगे। देन बड़े अक्षरों में ही कैपिटल लेटर्स में ही you have to write the descriptive heading, आपको हेडिंग लिखना है, ठीक है बच्चों। फिर बारी आती है कंटेंट की। कंटेंट ये नहीं लिखना, ये वर्ड नहीं लिखना कंटेंट, मतलब you have to write the matter of question, यानी कि क्वेश्चन में जो आपको मैटर दिया गया है आपको उसका आंसर लिखना है, दैट इज़ कॉल्ड कंटेंट, वो कंटेंट होगा। जैसे कि मान लीजिए ब्लड डोनेशन कैंप है तो आपको वो उसके बारे में लिखना है। At last you have to sign here the name and designation. अब यहाँ पे मान लीजिए आप प्रिंसिपल हैं, ठीक है, या फिर हेड बॉय हैं, तो आपका डेजिग्नेशन में वो आ जाएगा। फिर नाम, आपका नाम जो भी है, जैसे रमन है, नितिन है, ठीक है, वो, और फिर उसके ऊपर साइन, जो भी आपको एग्जामिनेशन जो क्वेश्चन पे होगा उसमें जो दिया होगा वो आपको लिखना है। And that after that at last you have to make a box. फिर आपको पूरे में बॉक्स, मेरे में यहाँ पूरा कवर नहीं हो रहा है, तो आप जो नोटिस लिख देंगे वो आपको पूरा बॉक्स में उसको कवर कर देना है, ठीक है।
चलिए बच्चों अब एक हम क्वेश्चन कर लेते हैं प्रैक्टिस के लिए। As the principal of your school you are going to organize the science fair in your school on 28 Feb 2021. Write a notice inviting the names of the students who want to participate in charts, model and quiz competition. देखिए बच्चों, आप अपने स्कूल के प्रिंसिपल हैं और आप ऑर्गेनाइज करना चाह रहे हैं क्या साइंस फेयर। आपके क्वेश्चन में बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी, ध्यान से पढ़िएगा। कब, इस डेट को आपको एक नोटिस लिखना है, नेम्स इनवाइट करते हुए उन स्टूडेंट्स के जो पार्टिसिपेट करना चाहते हैं किस किस में, चार्ट्स में, मॉडल्स बनाने में और क्विज कंपटीशन में। चलिए इसे लिखते हैं, ठीक है। देखो सबसे पहले जैसे कि फॉर्मेट में बताया गया है कि हमें बड़े अक्षरों में, कैपिटल लेटर्स में you have to write the name of institution, ठीक है। हमने लिख दिया government senior secondary school X Y Z, जो भी आप नाम देना चाहें यहाँ पे, ठीक है, जयपुर, जोधपुर, नागौर, सीकर, टोंक, एक्स वाई जेड, ठीक है। Then left hand side there will be date, date होगी। और बच्चों ध्यान देना डेट, और जब भी आप कोई इवेंट, जो भी आप, आपको मान लो डेट यहाँ पे हम 28 फरवरी को कर रहे हैं तो हमारी जो डेट है उससे पहले की होनी चाहिए, क्योंकि सूचनाएँ तो पहले पहुँचाई जाएंगी ना, ठीक है। फिर आप देखिए नोटिस कि आपको कैपिटल लेटर्स में you have to write notice, फिर आपको हेडिंग देना है। क्या था हमारा हेडिंग? साइंस फेयर के लिए हम ऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइज कर रहे हैं ना, तो फॉर साइंस फेयर 2021-22, ठीक है। अब बारी आती है कंटेंट की। हमारा ये कंटेंट है, यू ऑल आर इन्फॉर्म्ड। ये बच्चों लगभग आपको सब में लिखना पड़ेगा, ये बहुत ही एक इजी ट्रिक है नोटिस लिखने की, क्योंकि सब में सूचना ही पहुंचानी है हमें ऑलमोस्ट। तो आपको you all are informed that school is going to organise, कि स्कूल, फिर वही क्वेश्चन वाला मैटर आ जाएगा कि स्कूल जो है ऑर्गेनाइज करने जा रहा है ए साइंस फेयर। क्या ऑर्गेनाइज कर रहा है क्वेश्चन में देखा आप लोगों ने, साइंस फेयर कहाँ कर रहा है, स्कूल कैंपस में। फ्रॉम आपको 28 फरवरी को मैंने वहाँ बताया है, तो यहाँ तीन दिन का लिख लीजिए या आप एक तारीख भी दे सकते हैं, from 26 Feb to 28 Feb. The students, जो स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, ये आपके वहाँ पे क्वेश्चन पेपर में भी लाइन दी गई है, तो you can take clue from there in chart making, model making and quiz competition. तो give their names to the science teacher, अपने नाम वो साइंस टीचर को देवें, ठीक है। तो ये आपको बहुत ही इजी है, ये आपको कंटेंट लिखना है। At last you have to write sign, name and your designation. जो भी आपको डेजिग्नेशन जो क्वेश्चन पेपर में दी गई होगी वो आपको यहाँ पर लिखनी है। और फिर आपको लास्ट में क्या करना है बच्चों, बॉक्स बना देना है, ठीक है ना। और फिर आप बॉक्स बना देंगे बच्चों। इसी तरह से आप एक क्वेश्चन और भी, मतलब हर तरह का कर, कर सकते हैं क्वेश्चन, ठीक है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे आपको एनुअल फंक्शन सेलिब्रेट करना है, या गांधी जयंती सेलिब्रेट करनी है, या कोई डिबेट कंपटीशन हेल्ड करना है, या आपका स्कूल टूर पे जा रहा है, तो बहुत सारी चीज़ सेम पैटर्न्स में रहेंगी। वही कैपिटल लेटर्स में you have to write the name of institution, then on left side date, capital letter में you have to Write notice. Then मान लीजिए आपका स्कूल एनुअल फंक्शन सेलिब्रेट कर रहा है तो you have to write for annual function, ठीक है। फिर कंटेंट में आप दे सकते हैं कि वही you all are inform that school is going to, अब यहाँ ऑर्गेनाइज नहीं आएगा, यहाँ पे celebrate a annual function, science fair नहीं है ना हमारे पास में, एनुअल फंक्शन है, ठीक है। स्कूल कैंपस या कोई गार्डन भी, जैसे रॉयल गार्डन में ऑर्गेनाइज कर रहा है, कई बार स्कूल कैंपस जो है छोटा होता है तो कहीं और किया जाता है। अब आपको फ्रॉम या टू से डेट नहीं देनी, आपको एग्जैक्ट डेट देनी पड़ेगी ऑन टेन मार्च, जैसे मान लीजिए टेन मार्च को ऑर्गेनाइज कर रहा है, ठीक है। The students who want to participate, अब यहाँ साइंस फेयर हो रहा है लेकिन एनुअल फंक्शन में ना तो चार्ट्स बनाने हैं, ना मॉडल्स बनाने हैं, ना क्विज कंपटीशन है, ठीक है। तो वहाँ पे the students who want to participate in cultural activities, सांस्कृतिक कार्यक्रम होते हैं ना वहाँ पे, या फिजिकल एक्टिविटीज़ भी शो की जाती हैं, तो पार्टिसिपेट इन कल्चरल एक्टिविटीज़ और physical activities please give their names to their, अब यहाँ साइंस नहीं आएगा बच्चों, ठीक है, तो यहाँ पे टू देयर क्लास टीचर कर दीजिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे होते हैं ना, अपने अपने क्लास टीचर को सब अपना नाम दे देंगे, ठीक है। तो ऐसा करके हमें लिखना है। और एट लास्ट फिर वही, फिर आपको you have to sign the name और डेजिग्नेशन, अगर आप हेड बॉय हैं तो, प्रिंसिपल हैं तो, एक्स वाई जेड जो भी आपको डेजिग्नेशन आपकी जो एग्जामिनेशन रूम में दी गई होगी वो आपको यहाँ पे लिखनी है। And at last you have to make a box. तो हमने यहाँ दो नोटिस की प्रैक्टिस की, एक रिटर्न में है और एक मैंने ऑरली आपको बताया, ठीक है। I hope you have understood it, और इसे प्रैक्टिस भी करेंगे क्योंकि सफलता का एक ही मूल मंत्र है, वो है अभ्यास, प्रैक्टिस, प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस। दो तीन लिख कर देखिएगा, ठीक है बच्चों। Thank you.